महाशिवरात्री के साथ ही आगामी होली महापर्व को लेकर फाग महुसव कायूजन बाडमेर में शुरू हो चुका है शहर के विबिन इलाकों में शाम के समय चंग की गूंच के साथ फागे गाय जाने का क्रम अपने परवान पर है इसी कड़ी में बुदवार को शिवनगर स्थितिश शिव मंदिर में तुलसी बाई महिला मंडल वा मंदिर कमिटी द्वारा फागोसव कायूजन किया गया कायूजन के दुरान महिलाओं ने फाग गायन के साथ भजजनों की प्रसुतिया दी महा शिवरात्री के साथ ही आगामी होली महापर्व को लेकर फाग महोसव कायूजन बाडमेर में शुरू हो चुका है शहर के विबिन इलाकों में शाम के समय चंग की गूंज के साथ फागे गाय जाने का क्रम अपने परवान पर है इसी कड़ी में बुद्वार को शिवनगर स्थित शिव मंदिर में तुलसी बाई महला मंडल वो मंदिर कमेटी द्वारा फागोसव कायूजन किया गया पवनपूरी महाराज एवं सादवी अनुश्रिया की सानेदे में आयजित हुए फागोसव में बड़ी संख्या में महला श्रतालू उपसित रहे कायकरम के दुरान तुलसी बाई महला मंडल महलाओं ने फाग गयन के साथ भजनों की प्रस्तुतिया दी जिस पर महलाई जूमती नजर आई इस फागोसव के दुरान शिव मंदिर में रादा कृष्ण की जहांकी सजाए गई महलाओं भक्तों ने भगवान कृष्ण की विदिवत पूजा अरचना के बाद भजनों की प्रस्तुती के साथ फूलों की होली खेल कर एक दूसरे को फागोसव की बदाई दी गौर्तलवे की माशिवरात्री से शुरूआ ये फाग महोसव आगामी होली मापर्व तक आयुजित होगा इसके थैस शेर के विबिन मंदिरों में कई कारक्रमों कायुजन के साथ मंदिरों में फागोसव कायुजन होगा वहीं कई इलाकों में चंग की थाप पर भी होली के रंग देखने को मिल रहे हैं फागुसफ के तोरान तुलसी बाई, पप्पू बाई, कांता बाई, जमना बाई, पूजा, गुड़ी, अंसी बाई समेद महला मंडल की महलाएं उपसित रही